So hi this is Prabhat Ranjan. आज की इस वीडियो रिव्यू कर रहे होंगे how to win friends and influence people by Dale Carnegie. तो जैसा कि आपको पता है dale carnegie हमारे इन personal growth वाले बुक्स में काफी एक टॉप मोस्ट ऑथर माने जा रहे होते हैं। तो उसी हिसाब से हम देख सकते हैं 75 साल से आपके बुक प्रिंट में है और one of the best trusted books या फिर बोल सकते हो मोस्ट रेड जो बुक्स होते हैं हमारे इन personal growth self-growth वाले बुक में आपका how to win friends and influence people भी आ रहा होता है। The only book you need to lead you to success. अब इसका मतलब क्या है, क्या सारी चीजें हमें इस बुक में जानने को मिल रही होगी वो भी अब डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहली बात तो जैसा आप देख रहे हो कि विन फ्रेंड्स और Influence People, यानी कि लोगों को यहां वश में नहीं करना है, लोगों को अपनी बात मनवाना है, लोगों से दोस्ती करनी आनी चाहिए। लाइक आज की डेट में आपने एक टर्म बहुत ज्यादा सुन रखा है, इंट्रोवर्ट। तो इस इंट्रोवर्ट वाले फीलिंग से कैसे बाहर आते हैं, किसी भी एक अनजान व्यक्ति से कैसे बात करते हैं। देखिए इंट्रोवर्ट का मतलब ये नहीं होता कि हम किसी से बात नहीं कर पाते, हमारे अंदर वो एबिलिटी नहीं है। इंट्रोवर्ट का सिंपल सा मतलब ये होता है, एबिलिटी से हम मतलब नहीं, एक नेचर होता है इंट्रोवर्ट जिसे अकेले में रहना पसंद है, बहुत भीड़ में रहना पसंद नहीं है। बहुत भीड़ में अगर बात करते हैं तो उन्हें लगता है एनर्जी लूज कर रहा हूं, इस प्रकार की चीजें। उन्हें एक शांत वातावरण में रहना पसंद है, एक थोड़े से क्रिएटिविटी आती है, जब कहते हैं अकेले हो तो क्रिएटिविटी आती है। अब अगर भगवान ने आपको बनाया ही ऐसे है कि आप अकेले रहना पसंद करते हो, आप नेचुरली क्रिएटिव होंगे, बस आपको उस पावर को अनलॉक करने की जरूरत है। तो जहां तक बात रही कि बोलने में झिझक होती है, बोलना हमें आता नहीं है, कभी भी मैं कुछ बोलता हूं लोग हमें जज कर लेते हैं, तो वो सारे आपको फियर से ऊपर उठना है, वो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स इस बुक में शेयर कर रखे गए हैं। एक बोल सकते हो सॉफ्ट स्किल होता है कम्युनिकेशन, फिर किस प्रकार से बातें करना है, कि लीडरशिप स्किल, कैसे लोगों से अपनी बात मनवानी, वो सारी चीजें इस बुक में कवर कर रखी गई हैं। कंटेंट्स में आपको दिखाऊंगा अभी कि क्या सारे टॉपिक्स कवर कर रखे गए जिससे आपको और बेटर आइडिया मिलेगा। फिलहाल ये समझिए कि कोई वशीकरण यंत्र नहीं है आपका ये, और ना ही मतलब ये समझिए कि इंट्रोवर्ट्स के ऊपर कुछ अटैक है। इंट्रोवर्ट मतलब ये नहीं होता, इंट्रोवर्ट का मतलब ये नहीं होता कि आप लोगों से बात नहीं कर सकते, आप कर सकते हो, बट इंट्रोवर्ट मतलब बस लोगों के बीच उन्हें अच्छा फील नहीं होता। आज की डेट में आपको बहुत सारे सोशल मीडिया पे लोग मिल जाएंगे जो कि सोशल मीडिया पे सामने आ जा रहे होते हैं, बहुत कुछ बोल लेते हैं। जब अगर एक क्राउड में हो, माइक दे दीजिए, बहुत कुछ बोल लेंगे, जो भी आप आज के डेट में पब्लिक स्पीकर्स भी देखते हो, लेकिन वहीं लोगों के बीच मतलब उतना उन्हें अच्छा नहीं लगता जितना उन्हें खुद के साथ अकेले टाइम स्पेंड करना पसंद आ रहा होता है। वो होते हैं आपके इंट्रोवर्ट। तो इंट्रोवर्ट्स के लिए बुक नहीं है बेसिकली। कई बार होते हैं एक्सट्रोवर्ट हैं, बहुत बड़बड़ बड़बड़ करना पसंद है लेकिन ढंग से बोलना नहीं आता। बोलना तो आपको बहुत पसंद है लेकिन किसी के सामने बोल रहे हैं वो मेरी बात मान ही नहीं रहा। आप बचपन से बहुत बोलते हो लेकिन लाइक मुझे किसी से बात मनवाना है, कुछ जैसे मैं बोल रहा हूं एक लीडरशिप स्किल, तो वो सारी चीजें हमें नहीं आती, बट बोलना बहुत पसंद है। तो उन सारी चीजों समझिए इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट से यहाँ लेना देना नहीं है। जिन्हें इफेक्टिवली नहीं बोलना आता उन सभी के लिए बुक है। तो अब हम देख लेते हैं क्या सारी चीजें इस बुक में दे रखी गई हैं। तो सबसे पहले तो आपको देखने को मिल जा रहा होगा आपका कंटेंट्स के साथ हम चालू कर लेते हैं। तो कंटेंट्स में आप देख पा रहे हो सभी चैप्टर्स के नाम लिख रखे गए हैं। दो पेज का कंटेंट है, अभी आप फर्स्ट पेज देख पा रहे हो और उसके बाद अभी आप सेकंड पेज देख पा रहे हो। तो इसमें आप देख सकते हो क्या सारे टॉपिक्स कवर्ड है। लाइक अगर हम वापस से फर्स्ट पेज पर आप चेक करो तो आप देख सकते हो लाइक आपका पार्ट वन में लिख रखा गया fundamental techniques in handling people, किस प्रकार से हम लोगों के साथ डील कर सकते हैं। उसमें है आपका पहला if you want to gather honey don't kick over the bee, इस प्रकार के टॉपिक के नेम है। और उसके बाद like the big secret of dealing with people, क्या कुछ सीक्रेट्स होते हैं पीपल के साथ डील करने के, लोगों से अपने बात मनवाने के, बहुत सारी चीजें आपको इन चैप्टर्स में कवर्ड है। और प्रॉपर बहुत सारी चीजें आपको लाइक कुछ एग्जाम्पल के फॉर्म में सीखने को मिल जाएगा। कुछ एग्जाम्पल, एक छोटा सा स्टोरी हो गया, उससे कॉन्सेप्ट सिखाने की कोशिश की गई। बहुत सारे आपके इस प्रकार के टेक्निक्स यूज किए गए, लेकिन सिंपल लैंग्वेज में समझाया गया है क्योंकि personal growth वाले बुक्स हैं। अगर इतने कॉपीज सेल करने हैं आपको तो आपको एक नॉर्मल पीपल के लिए बुक्स बनाने पड़ते हैं। आप हाईफाई लैंग्वेज, मतलब ऐसा नहीं कि फिलोसफर ही बुक को समझ सके, आपके कोई इंग्लिश के प्रोफेसर ही बुक को समझ सके, उस प्रकार का हमारे बुक नहीं होता है। जितने भी आप self-growth या personal finance वाले बुक देखोगे बहुत सिंपल लैंग्वेज में लिखे जाते हैं ताकि कोई भी उन बुक्स को पढ़ के समझ सके। तो यही सारी चीजें हैं। लाइक वापस से अभी आप कंटेंट्स का पेज नंबर वन देख रहे हो, एक बार और गो थ्रू करना है तो कंटेंट्स का पेज नंबर टू भी आप देख सकते हो। तो ये सारे टॉपिक्स कवर्ड है। अब बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे देखोगे जो कि आप खुद से रिलेट कर पाओगे, लाइक ये प्रॉब्लम तो मेरे साथ भी है, मैं इसे कैसे ठीक कर सकता हूँ, चलो ये बुक पढ़ के देखते हैं। तो like when nothing else work try this, इसी प्रकार के आपके कुछ टॉपिक्स है। Making people glad to do what you want, आप कैसे जो चाहते हो पीपल्स को एकदम पागल कर सकते हो कि ये तो करवा के ही रहना है। तो आपको भी लगता होगा यार लोग मेरी भी बात माने, तो वो सारी चीजें ट्रिक्स दे रखी गई इस बुक में। अब ऐसा नहीं है कि ट्रिक है, कोई मंत्र जादू मंत्र दे दिया गया, वो सारी चीजें नहीं है। कुछ आपके अंदर चेंजेस लाने हैं, वो सारे आपके कुछ टेक्निक सिखा रखे गए हैं और उन्हें हम डे टू डे लाइफ में प्रैक्टिस करेंगे तब चीजें इंप्रूव होंगी धीरे धीरे। ऐसा नहीं कि एक बार हमने बुक पढ़ लिया और बस लोग बात मानने ही लगे। अब अगर मैं इस बुक के पहले दो पेज का फोटो दिखा दूं ताकि इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि अच्छा इस प्रकार का राइटिंग स्टाइल है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये भी जानना पसंद होता है, जो बहुत सारे लोग एक्चुअल फिजिकल, क्योंकि ये सारे बुक्स यूजुअली देखिए आपको फ्री में पीडीएफ में मिल जाएगा, लेकिन सस्ता होता है यार ये सब सारे बुक्स, तो बहुत सारे लोग याद की तरह निशानी की तरह भी रखते हैं कि मैंने भी ये बुक खरीदा है, मैंने भी पढ़ा है, क्योंकि ज्यादा महँगे होते नहीं है सारे बुक्स। और इन सारे बुक्स को हाथ में रखकर पढ़ने का फील अलग होता है। तो बहुत सारे वैसे लोगों को ये भी जानना होता है किस प्रकार का हमारा राइटिंग स्टाइल है, क्या सारे लुक एंड फील है। तो अभी आप पहले चैप्टर का पहला पेज देख रहे थे और अभी आप सेकंड पेज देख लीजिए, यानी कुछ फोटोज नहीं है बट प्लेन लैंग्वेज है, कहीं कुछ एग्जाम्पल्स यूज कर रखे गए और इसी प्रकार की चीजें हैं। तो यही सारी चीजें। अब अगर बता दूं कितने नंबर ऑफ पेजेस हैं तो टोटल 278 पेज आपको देखने को मिल जाएंगे। यही कुछ था हमारे इस बुक में। अब अगर आपको ये बुक पसंद आ रहा हो, बुक परचेस करना हो तो इस बुक का अमेजॉन लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब आपको पता होगा हमारे चैनल पर क्लास 10, क्लास 12, यूपीएससी, एसएससी जितने भी आपके गवर्नमेंट एंड स्कूल वाले एग्जाम वाले भी जो बुक्स हो गए सभी का रिव्यू वीडियो हमारे चैनल पर आ रहा होता है। तो चाहे आपको क्लास 10, क्लास 12, यूपीएससी, एसएससी, जेई, नीट, रेलवे, आरबीआई किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के बुक का रिव्यू वीडियो चाहिए, या फिर आपको किसी सेल्फ ग्रोथ, personal finance यानी कि जो आपकी ये सारे बुक्स होते हैं इन सभी बुक का रिव्यू वीडियो चाहिए, तो आप बस कमेंट सेक्शन में बुक का नाम लिखिए, आपके लिए जल्द से जल्द उस बुक की रिव्यू वीडियो लाने की कोशिश कर रहा हूं। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दिल खोल कर करिएगा, और अगर कुछ दिल की बातें, कुछ मन की बातें लिखकर बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए तो है। Thank you for watching this video. Goodbye, nice day, wish you all the best for future, enjoy your journey.